हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम एक बहुत ही हेल्दी broccoli गाजर की स्टर फ्राइड सब्जी बनाएंगे और इसे हम एकदम आसान तरीके के साथ, बहुत कम इंग्रेडिएंट के साथ बनाएंगे और ये सब्जी बहुत ही delicious बनकर तैयार होगी। और इस broccoli की सब्जी को बच्चे बड़े सभी को पसंद आती है और इसे आप daal-chawal roti किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और इवन इसे आप रैप और सैंडविचेस में भी स्टफ़ करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम सब्जी बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ये किए मीडियम साइज़ की broccoli लिया और उसे अच्छी तरह से हमने वॉश कर लिया है। अब इसके हम फ्लोरेट्स को अलग करेंगे। इसके फ्लोरेट्स को हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे, जितनी गाजर की हम थिकनेस रखेंगे उतने ही हम इसके फ्लोरेट कट के काट के तैयार करेंगे। इसकी जो स्टेम है इसको भी हम बाद में छील के किसी सब्जी में इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ ऊपर से पील कर लें। और फ्लोरेट्स में भी जो साइड में ये जो हार्ड सा होता है वो भी आप निकाल देंगे, कई बार खाने में ये बहुत मुंह में आता है तो इसको भी हम पील करके तैयार कर लेंगे। और जो हमने स्टेम निकाली थी उसे भी इसी तरह से हम छील के पतले पतले गाजर की तरह स्लाइस कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे उसे इसमें भी डाल सकते हैं, चाहें आप किसी और सब्जी में ऐड कर सकते हैं, उसे वेस्ट ना करें। अगर आपकी broccoli थोड़ी सी ऊपर येलोइश भी हो गई है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कुछ ख़राबी नहीं रहती है। ज़रूरी नहीं है कि आपकी एकदम ग्रीन भी हो। ये मेरी रखी हुई दो तीन दिन फ्रिज में इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, पर खाने में ये एकदम परफेक्ट है। इस तरह से हम इसके पीस कर लेंगे। अब हमने सारी broccoli अपनी काट ली है और वॉश करने के बाद इसमें पानी ना रहे इस बात का आप ध्यान रखें, वरना फिर सब्जी में काफ़ी पानी पानी हो जाता है। तो इसे पानी इसका निकाल दें या इसे अच्छी तरह से पोंछ लें। अब हमने सारी broccoli काट के तैयार कर ली है। अब हम गाजर इसके लिए काटेंगे। इसके लिए मैंने ये दो गाजर लिए हैं, आप चाहें तो क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। अब इसे हम इस तरह से पील कर लेंगे और अभी सीज़न में रेड मिल रही है तो आप इसको रेड गाजर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। गाजर को छीलने के बाद इस तरह से उसके दोनों साइड से थोड़ा पोर्शन निकाल के हम उसको छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। एक गाजर के लगभग तीन या चार लंबाई के हिसाब से हम पीस कर लेंगे और फिर इसे हम पतली पतली स्लाइसेस में काटेंगे। इस तरह से हमें मीडियम थिक इसकी स्लाइस काटनी है, बहुत ज़्यादा मोटी भी ना रखें और बहुत ज़्यादा पतली भी ना रखें। इसकी थिकनेस हमें इस तरह से रखनी है कि broccoli और गाजर दोनों एक साथ गल जाएं और दिखने में भी अच्छी लगें। आप बहुत ज़्यादा अगर पतली काट देंगे तो फिर ये जल्दी गल जाती है और broccoli को गलने में थोड़ा समय लग जाता है।
इस तरह से हमने सारी gajar काट के तैयार कर ली। ये कुछ हरी मिर्चें हैं, आप चाहें तो इस तरह की मोटी हरी मिर्च यूज़ कर सकते हैं या चाहें तो तीखी हरी मिर्च यूज़ करते हैं, कर सकते हैं। मैंने इन्हें धो लिया है और इस तरह से मैं दोनों को मिक्स करके डाल रही हूँ। पर अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो वो तीखी वाली मिर्चें इसमें बिल्कुल ना डालें। और अगर आपके पास ये मोटी हरी मिर्च ना हो तो आप चाहें तो कैप्सिकम भी डाल सकते हैं या टोटली स्किप कर सकते हैं मिर्चों को। अब एक पैन में मैंने one and half table spoon तिल डाला है, उसे मीडियम हीट पे हम थोड़ा सा क्रैकल होने तक रोस्ट कर लेंगे। इस सब्ज़ी में ये तिल डाल के बहुत अच्छा टेस्ट आता है, पर अगर आपके पास ना है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे हम थोड़ा सा स्टर करेंगे जब तक कि ये क्रैकल होने लगे। अभी हमारे रोस्ट हो गए हैं, अब इसे हम निकाल लेंगे। अगर आपके पास ब्लैक हैं तो आप ब्लैक और वाइट दोनों तिल इसमें एक साथ रोस्ट कर सकते हैं। अब पैन में मैंने two and half table spoon olive oil डाला है। आप चाहें तो ऑलिव ऑयल में बनाएँ या फिर आप सनफ्लावर या कॉर्न या जो भी कोई न्यूट्रल फ्लेवर का तेल होता है वो ले सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें एक टीस्पून राई डाली है। थोड़ी सी मैंने इसमें पिंच हींग डाली है और साथ में आधा टीस्पून हल्दी डाली है। उसके बाद हम पहले कैप्सिकम, वो हरी मिर्चें और कैप्सिकम अगर डाल रहे हैं तो डाल के थोड़ा सौटे कर लेंगे, इससे तेल में उसका फ्लेवर आ जाए। अब साथ में जो हमने gajar काटी थी वो डाल ली है। अब gajar के बाद broccoli डालेंगे। या आपके पास broccoli नहीं है तो आप सफ़ेद जो गोभी होती है, फूल गोभी, उससे भी इस सब्ज़ी को इसी तरह से बना सकते हैं या फिर दोनों गोभी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आप जैसे चाहें वेरिएशन कर सकते हैं। अब इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। ये सब्ज़ी में थोड़ा ये पकने के बाद श्रिंक हो जाएगी तो नमक आप उसी हिसाब से डालें कि बाद में इसमें नमक ज़्यादा ना लगे, क्योंकि इसमें नमक हल्का ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इसे हम ढक के दो तीन मिनट के लिए धीमी हीट पे कुक करेंगे। अब इसे एक बार हम खोल के देख लेंगे और नीचे से स्टर भी कर देंगे कि नीचे से ये जल ना जाए। अभी हमारी सब्ज़ी हाफ़ डन हुई है, अभी इसे गलने में और समय लगेगा। पर इसमें आप पानी ना डालें क्योंकि broccoli और gajar दोनों अपनी ही स्टीम से पक जाते हैं, इसमें इसलिए हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती। अब इसे वापस हम एक बार चेक कर लेंगे। और gajar भी गल गई है और broccoli भी गल गई है। इसे हल्का सा क्रिस्प रखना है, हमें बहुत ओवर कुक इसे नहीं करना है। अब इसमें हम आधा टीस्पून Chili Flakes डालेंगे। Chili Flakes का इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और साथ में इसमें हम थोड़ी सी ये चीनी डाल रहे हैं, इससे एक मिठास भी आएगी और सब्ज़ी पे एक अच्छी सी ग्लेज भी आ जाती है। और थोड़ी सी चिली पाउडर भी डाल रहे हैं, कश्मीरी चिली पाउडर है, इससे अच्छा सा कलर भी आ जाएगा। इसे डाल के हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब ये थोड़ा सा हमने एक टेबलस्पून नींबू का रस डाला है तो चीनी और नींबू के रस से इसमें बड़ा अच्छा एक खट्टा मीठा सा टेस्ट आता है। इसके अलावा हम इसमें और कोई मसाला नहीं डालेंगे। हमने चीनी डाली है, उसकी जगह आप इसमें ब्राउन शुगर भी थोड़ी सी या गुड़ को घिस के भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। इसमें हमने जो तिल रोस्ट किए थे फाइनली वो डाल देंगे और उसे मिक्स कर लेंगे। अब हमारी broccoli और गाजर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। और जब आप सर्व करें तो उसमें जो सर्विंग बोल में भी ऊपर से थोड़े से तिल ऐड कर दें, उससे बड़ा अच्छा इसमें एक क्रंच आता है। आप इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।